स्वागत है दोस्तों आज हम देखेंगे कैसे हम इस आप्लिकेशन में कोई वान टाइम मॉडल परचेस कर सकते हैं सबसे पहले तो जिस काटेगरी का प्रड़क्ट आप खरीदना चाहते हैं उसके क्लिक कीजिए फिर उसके सब काटेगरी से लगीजिए उसके बाद गेट वन्स जो आपको यहां पर बटन दिख रहा है उसके क्लिक करेंगे गेट वन्स करते ही यहां पर एड़ेट चोग और उपर देखेंगे काट पर राइट हैंड साइब पर काट के अंदर प्रड़क्ट आड़ हो गया है अगर आप और कोई पर फ्रड़क्ट भी खरीदना चाहते हैं ओभी आप यहां पर goods make सबसे परिब आपका हां चाहिए का ब्रेश करना उसके बाद अब जब आपट हैभाण रखे कि अपना डिफॉल्ट कर दो शेमेंगा ताकि आपको हर बार जब भी आप order place करें address चूज़ करने की आवश्यक्ता ना पड़े इसके बाद date से रख कीजिए जिसन आपको ये डिलेवर कराना है हम 15 चुन देते हैं उसके बाद किस time पर आप ये डिलेवर करवाना चाहते वो time भी आप हर एक प्राडक्त के लिए different type भी आप चूज़ कर सकते हैं चलिए दिखते हैं ये एवनिंग में चाहिए ये हमएं माणून चाहिए ये हमें सर इनिग में चाहिए तो इस तरीके से आप अफके से आपका schedule जो है हर प्रॉडउक्त के लिए और को फ्लेस कीचे, अगर आप cash on delivery पे करना चाहते तो cash on delivery चूज कीचे, wallet से पे करना चाहते तो पहले अपना wallet रीचार्ज कीचे, pay you money के द्वारा pay you money रीचार्ज करेगा आपका wallet, फिलाल मेरे पास pay you money की application नहीं है तो यह नहीं open हो रहे, एक बर आपके पास application होगी तो आप यहाँ पे online payment कर बाएंगे, अभी फिलाल cash on delivery चूज करके confirm कर देते तो उमारा order प्लेस होगया है, अब जब जैसे ही आप order प्लेस करेंगे, आपको notification आएगा, SMS आएगा, email आएगा कि आपके चुप one time order है, वो प्लेस होगया है, और अगर आप यहाँ पे देखे तो next order details के tab क आपको सारे अपने order की details दिखेंगे, आज की orders यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, और next जो order delivery का time है, वो भी आपको यहाँ पे दिख रहे है, सुभे की orders आपको यहाँ पे दिख रहे है, morning time का और evening time की orders आपको next आप में दिख रहे हैं, तो इस तरीके से आप एक one time order place कर सकते ह अगर आपको order pause करना है, या edit करना है, तो सबसे पहले तो यहाँ पे next order details पे change order पे click कीजे, यहाँ पे अगर आप कुछ भी देखें, कोई भी detail देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे देखके save कर सकते हैं, अगर आप pause करना चाहते हैं, तो उसके लिए my orders पे जाके one time order पे चाहिके अगर आप अभी पे करना चाहते हैं, तो पे नउ पे click कीजे, अगर cancel करना चाहते हैं, तो उस order पे click करने पर आपके पास ईख़र आएंगे, या तो आप पी नउ यह आप Cancel Order कर सकते हैं Cancel Order लो क्लिक करने पर आपका Order Cancel हो जाएगा तो यही विदी है आपकी One Time Order Place करने की और Cancel करने की शुद्ध इसी आप्लिकेशन यूज करते हुए कोई भी दिक्ता आए तो हमारी Service Provider से कर दो कर दो कुंकर बच्च कर दोंग दो कर सकते हैं